हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है अगेन आपके अपने चैनल पे। तो चलो कल देखते हैं हम लोग कल किस तरह ट्रेड में प्लान कर सकते हैं। सबसे पहले तो अगर हम लोग आज का दिन देखें तो आज क्या हुआ, आज मार्केट ने हमने ट्रेंड को फॉलो किया और ट्रेंड के साथ हमें एकदम इजी पैसा आज मिला। क्यों? क्योंकि मार्केट ने दो, आज हमारे bank nifty के दो लेवल्स थे, एक थी ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने के बाद का सी का ट्रेड, जहाँ से ये डे हाई का टारगेट था, और जैसे ही 500 लेवल ब्रेक करके निकल जाएगा देन हमारा एक आज ऑलमोस्ट 700 तक bank nifty 200 पॉइंट की रैली यहाँ पे कर दी। तो सबको कांग्रेट जिसने जिसने सी में प्रॉफिट किया। चलो अब हम लोग देखते हैं कि कल हम लोग किस तरह ट्रेंड में प्लान कर सकते हैं। देखो bank nifty में क्या हो रहा था, bank nifty ने rejection number one, rejection number two, ये जो रिजेक्शन थी यही से मार्केट ने दो बार रिजेक्शन लिया था, यही ट्रेंड लाइन थी। मार्केट एग्जैक्ट इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ओपन हो गया, यहीं पे टाइम स्पेंड कर दिया और देन ब्रेकआउट करके निकल गया। तो हमारा कल क्या, क्या प्लान हो सकता है? ये जो रिजेक्शन लिया हुआ लेवल है ना, number one, number two, number three, ये जो रिजेक्शन लेवल है अब ये इसका एज अ सपोर्ट का काम कर रहा है, है ना। तो यहाँ पे ये जो सपोर्ट का लेवल है 320 से लेके 350, 300, ये जो 50 पॉइंट्स का लेवल है यहाँ पे एक्चुअल में बाइंग हुई है। तो अब हमारा कल का प्लान क्या रहेगा? कल मार्केट अगर यहाँ से फ्लैट ओपन हो गया, थोड़ा गैप अप ओपन हो गया, व्हाट एवर जो कुछ भी, अगर इस रेंज में कहीं पे भी ओपन होता है, जैसे ये 700, 720 के ऊपर निकल जाएगा, हम लोग सी का प्लान करेंगे। क्यों? क्योंकि जस्ट, जस्ट ये ट्रेंड के साथ चल रहा है, उस ट्रेंड को हम लोग फॉलो करते रहेंगे, है ना, एकदम सिंपल। उसके बाद अगर हम लोग इसको वन डे टाइम फ्रेम में लेके आओ तो ये देखो, ये फ्लैग एंड पोल का टाइप का ब्रेकआउट हुआ, मार्केट डायरेक्ट यहाँ पे गैप अप ओपन हो गया। ये फ्लैग एंड पोल का एक ये था, एक चैनल में चल रहा था, उस चैनल को इसने निकाल दिया। तो अब ये इस चैनल के ऊपर जैसे ही अगर कल क्लोजिंग करता है तो फिर आने वाले टाइम में हम लोग जितना इसने यहाँ पे टाइम स्पेंड कर दिया था उतना ही हम लोग ऊपर टारगेट प्लान कर सकते हैं। तो अगर मैं फिर से 15 मिनट्स टाइम फ्रेम में आता हूँ तो 700 के ऊपर जैसे मार्केट कल निकलेगा, फ्लैट ओपन हो जाए, यहाँ पे कहीं भी स्लाइड गैप डाउन ओपन हो जाए, इस रेंज में कहीं पे भी ओपन हो गया, जैसे ये डे हाई के ऊपर निकल गया, हम लोग सी का प्लान करेंगे। पी का प्लान हम लोग कब करेंगे? पी का प्लान एटलीस्ट मार्केट को अगर आपको इंट्राडे में ट्रेड करना है तो forty, forty two thousand five eighty इस स्विंग के नीचे अगर bank nifty निकलती है, इस स्विंग के नीचे 580 के नीचे, तभी हम लोग पी का प्लान करेंगे। हमारा टारगेट जो रहेगा वो छोटा सा टारगेट रहेगा 460, 480। ये जो टारगेट्स है इसी टारगेट के लिए हम लोग प्लान कर सकते हैं। हो सकता है कि जिसका जिसका आज ये ट्रेड मिस हुआ ना, लोगों ने गैप, गैप अप के बाद पी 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 करके बैठे हुए थे, इनका ये सी का ट्रेड मिस हुआ है। अब ये भी वेट करेंगे कि थोड़ा बहुत करेक्शन आता है, अगर थोड़ा बहुत डिप मिलता है अगेन यहाँ पे डिप पे बाई का लोग प्लान करेंगे। तो अगर सी सी पी का प्लान भी करना है इस जोन के नीचे तो इन टारगेट्स के लिए हम लोग प्लान करेंगे।
उसके बाद अगर इसके इस जोन के नीचे निकलता है देन मार्केट फिर एग्रेसिव यहाँ पे सेलिंग हो सकती है। ये जो स्विंग अगर bank nifty ने निकाल दिया देन अग्रेसिव सेलिंग होगी। तो हमारा पी का ट्रेड इस स्विंग के नीचे रहेगा, टारगेट ये रहेंगे छोटे से, ओके। बाकी सिंपल है सी, अगर मार्केट कहीं पे भी यहाँ पे ओपन हो गया, बहुत बड़ा अगर गैप अप ओपन हो गया कल 750 वगैरह के ऊपर, तो चांसेस है कि मार्केट यहाँ पे गैप भरने के लिए आ जाए, या फिर आज की तरह अगर एटलीस्ट 15-20 मिनट का कैंडल अगर क्लोज करता है ऊपर देन ये निकलता है, तभी हम लोग प्लान करेंगे। बाकी अगर गैप भरने के लिए नीचे आता है फिर अगेन सपोर्ट पे बाइंग का प्लान करेंगे, ओके। सो ये हो गया bank nifty के लिए। उसके बाद हम लोग आते हैं निफ्टी में। देखो निफ्टी में क्लियर कट यही जो जोन था, इस जोन को मार्केट कई बहुत दिनों से number one, number two, number three इसी जोन पे मार्केट ने रिजेक्शन लिया था। आज 700 के ऊपर निफ्टी ने क्लोजिंग कर दी है। तो जब तक निफ्टी 700 है, मतलब ये जो प्रीवियस स्विंग है, जब तक निफ्टी इस स्विंग के नीचे है तब तक पी के लिए मत नहीं देखेंगे। चाहे अगर मार्केट यहाँ पे थोड़ा टाइम ये करता है हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे, बट ये इस स्विंग के नीचे निकला तभी 640 वगैरह टारगेट्स के लिए पी का प्लान करना है। बाकी अगर बैंक कल निफ्टी, मेरे हिसाब से निफ्टी के लिए अगर आप ध्यान से देखोगे तो यही जोन था, ये यही जोन था जहां पे मार्केट ने इतना बड़ा क्लोजिंग कर दी और गैप डाउन ओपन होने के बाद मार्केट फिर एक जोन में चला गया। तो अगेन मार्केट इसी जोन पे अटेम्प्ट करने के लिए आ रहा है। तो 840 से लेके 780 ये जो ये जो जोन है, इस जोन में अचानक से फिर से एक सेल ऑफ आने के चांसेस है इस जोन में। तो अगर मार्केट कल फ्लैट ओपन होने के बाद जैसे ही अगर निकलता है तो हम लोग ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को ट्रेल करते करते निकलेंगे, सो that अगर इस जोन में कहीं पे भी सेल ऑफ आने का अगर चांसेस है तो हमारा ट्रेलिंग एसएल निकल जाएगा। तो ये जो जोन है, इस जोन को आप मार्क करके रख देना निफ्टी के लिए, ओके। सो अगर निफ्टी कल यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है, गैप अप ओपन होता है, कहीं पे भी अगर इस जोन पे ओपन होता है, जैसे ये डे हाई को निकाल देगा, अगेन हम लोग सी का प्लान करेंगे। बट ऊपर एक रेजिस्टेंस है, ये जो पूरा का पूरा जोन है ना, ये रेजिस्टेंस का जोन है। तो अगर यहाँ तक के छोटे से टारगेट्स का प्लान करना, इसके ऊपर निकल गया तो ट्रेलिंग एसएल को ट्रेल करते करते हम लोग आने वाले टाइम में प्लान करेंगे। अब हम लोग आते हैं finnifty में। finnifty अगर हम लोग ध्यान से देखेंगे तो 19,000 एक रेजिस्टेंस लेवल है, मार्केट यहीं पे आके रुक गया। तो finnifty का सिंपल है, 19,000 के ऊपर एटलीस्ट दस पंद्रह मिनट से लेकर 30 मिनट्स के अगर कैंडल क्लोज कर दी, यहाँ पे अगर इसने टाइम स्पेंड कर दिया, देन 19,100 लेवल को निकालने के बाद यहाँ पे हम लोग एग्रेसिव बाइंग का प्लान करेंगे, ओके। सी सी का पी का प्लान कब करना है? पी का प्लान करना है 18,960 लेवल के नीचे। 18,960 लेवल के नीचे जैसे ही finnifty निकलती है, देन हम लोग 920 15 टारगेट्स के लिए पी का प्लान करेंगे। एग्रेसिव पी का प्लान हम लोग तभी करेंगे जब finnifty 820 लेवल के नीचे निकलती है। तो ओके, क्योंकि finnifty कल एक्सपायरी है तो वेट एंड वॉच करेंगे इस जोन में finnifty कैसे रिएक्ट करती है, क्या इसके ऊपर 15 मिनट की 30 मिनट्स की कैंडल क्लोज करता है और देन ये ब्रेकआउट करके निकलता है, देन हम लोग 19,000 एज अ सपोर्ट फिर ये काम करेगा। तो ये जब तक सपोर्ट नहीं बनता है तब तक हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे। जस्ट ये ब्रेकआउट करके नहीं चाहिए, यहाँ पे टाइम स्पेंड करना चाहिए मार्केट ने, ठीक है। सो ये तीन लेवल्स रहेंगे हमारे finnifty, bank nifty, Nifty के लिए। उसके बाद अगर हम लोग ओवरऑल देखें तो जब तक ये आप ट्रेंड के साथ चल रहा है तो अननेसेसरी हमें लॉजिक नहीं निकाल निकालना है। ट्रेंड के साथ चल रहा है तब तक कंटिन्यू करेंगे। जब तक ये ट्रेंड के इस स्विंग के नीचे निकलता है तब एक 50% के साथ, और इस स्विंग के नीचे निकलता है तब 100% क्वांटिटी के साथ हम लोग पी का प्लान करेंगे। तब तक जब तक मार्केट फ्लो में पैसा दे रहा है इन फ्लो के साथ हम लोग पैसा बुक कर दे रहेंगे। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना और आपका एक प्यारा सा कमेंट भी नीचे कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपका ख्याल रखो। Thank you.